नमस्कार, मैं SATYAM KIRTI serial entrepreneur, business coach and author आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। पिछले चार साल से मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से लगातार एक बात आप सबको बताते रहा हूं कि आने वाले टाइम में मिट्टी से बने हुए ईंट पर भारत सरकार 100% बैन लगा देगी। अभी पिछले साल की मैं बात बताऊं, 2021 में बिहार सरकार ने जितने भी सरकारी भवनों के निर्माण हैं उसमें मिट्टी से बने हुए ईंट पर 100% बैन लगा दिया। तो इसका सोल्यूशन एक ही बचता है और वो है fly ash bricks, hollow bricks, paver blocks और वेरियस टाइप के ऑल्टरनेटिव मेथड जो कि सरकार भी इसको इंकरेज कर रही है। कहते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि पूरे ऑल ओवर India में हमारे चैनल पर जितना वीडियोस fly ash bricks से रिलेटेड बना है उसका नतीजा ये है कि आज के डेट में लगभग सैकड़ों लोगों ने अपने प्रोजेक्ट स्टार्ट किए हैं, उन्होंने अपने काम को स्टार्ट किया है और उसमें हम उनको भरपूर मदद भी देते हैं, वो चाहे प्रोजेक्ट रिपोर्ट के माध्यम से हो। इनफैक्ट हम आने वाले टाइम में जल्द ही इसके ऊपर में एक फुल फ्लेज्ड कोर्स भी लेकर आ रहे हैं। ऑनलाइन ट्रेनिंग रहेगा, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग रहेगा, सिर्फ और सिर्फ आप सबके डिमांड। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा एक, एक ऐसा brick making machine जिसके थ्रू आप पांच तरीके के ईंट का प्रोडक्शन कर सकते हैं।
ये India का सबसे ज़्यादा हेवी और रोबस्ट क्वालिटी का मशीन है जो अभी मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ।
इस मशीन का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि आप इस मशीन के थ्रू बल्क में प्रोडक्शन कर सकते हैं, जो कि आपके एरिया के लगभग लोगों के ईंट के डिमांड को पूरा करने में सक्षम है। इस लेवल का ये रोबस्ट मशीन है। आइए पूरा डिटेल में मैं आपको मशीन के बारे में बताता हूं, जिससे कि आपको बिजनेस करने में आसानी होगी।
ये एक लाइव फैक्ट्री में चलता हुआ मशीन है। ये Mixwell ब्रांड का मशीन है जिसका मॉडल है फैम 1800। इस मशीन के बारे में मैं पूरी डिटेल एक एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ। आज तक मैंने कभी किसी वीडियो में इतना डिटेल में मशीन के बारे में नहीं बताया होगा जो आज आपको जानने को मिलेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि इस मशीन से आप कितना ब्रिक का आप प्रोडक्शन कर सकते हैं। तो पर शिफ्ट में इस मशीन से आप लगभग
19,200
bricks का प्रोडक्शन कर सकते हैं। अब बात आती है कि कौन-कौन सा bricks. तो इसमें आप बेसिकली सात टाइप के ईंट का प्रोडक्शन कर सकते हैं। सबसे पहले हो गया इसमें fly ash brick, दूसरा हो गया zig zag paver block, next हो गया इसमें सॉलिड कंक्रीट ब्लॉक जो कि कई बार अपार्टमेंट में यूज किया जाता है ये। नेक्स्ट हो गया इसमें hollow concrete block and various design के आप इसमें पेवर ब्लॉक का निर्माण कर सकते हैं। ये एक फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है जो कि लेटेस्ट जर्मन टेक्नोलॉजी पर बना हुआ है और ये फोर इन वन मॉडल है, यानी कि एक ही मशीन से आप चार तरीके के अलग-अलग bricks का प्रोडक्शन कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको फ्रेम बदलना है और कुछ नहीं करना है, मशीन एक ही रहेगा। अब बात करते हैं कि पर स्ट्रोक में ये कितना ब्रिक प्रोडक्शन करेगा, या, यानी कि प्रेस मशीन अगर एक बार प्रेस करता है तो कितना इसमें ईंट निकलेगा, तो वो बेसिकली 10 ईंट निकलेगा एक बार में। इस मशीन का जो प्रेस है जिससे ईंट को प्रेस किया जाता है वो किस टाइप का है, ये है fully automatic hydraulic bricks with high vibration technology. पूरे India में Mixwell ही इस टाइप के टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है, जो कि बेसिकली एक जर्मन टेक्नोलॉजी पे आधारित है। नेक्स्ट हो गया इसमें BRICS प्रेस बॉडी, जो भी प्रेस करने वाला वो मशीन है उसका बॉडी किस चीज से बना हुआ है, तो basically heavy duty window type body fabricated from pipe, यानी कि बहुत ही हाई क्वालिटी का वो बना हुआ है। अब बात करते हैं कि BRICS का साइज क्या होगा, तो 230 mm का लेंथ होगा, 110 mm का वाइड होगा यानी कि चौड़ा होगा, और 75 mm का हाइट होगा। तो यही इसके BRICS का साइज निकलेगा आपको, जो कि स्टैंडर्ड है। जितने भी बड़े-बड़े आप सरकारी या गैर सरकारी में भी अगर आप जाएंगे तो इसी टाइप के ईंट का डिमांड होता है। नेक्स्ट हो गया इसमें ट्रॉली फीडर मीटर। ये जो ट्रॉली आपको दिखेगा इसमें एक मोटर लगा होता है, वो टू एच पी का मोटर लगा हुआ है। पैलेट फीडिंग ऑटोमेटिक है। पैलेट किसको बोलते हैं? जो नीचे में तख्ता रखा हुआ है जिस पर ईंट आ रहा है उसको पैलेट बोलते हैं। टोटल पावर कितना लगेगा तो 31.3 किलोवाट का। ध्यान दीजिए, ये इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि जब आप फैक्ट्री खोलेंगे तो आपको अच्छी खासी बिजली की रिक्वायरमेंट होगी और उसके लिए कई बार आपको अलग से ट्रांसफार्मर भी लगवाना पड़ सकता है, बड़े फैक्ट्री में ये ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट हो गया इसमें BRICS प्रेस टनेज, जो कि 180 मैट्रिक टन ये मैक्सिमम है। नेक्स्ट हो गया हाइड्रोलिक वॉल्व, इसके बाद हाई प्रेशर पंप हो गया, हाई फ्लो पंप हो गया, ये सारा you can make van pump है। कंट्रोल पैनल है, ये पीएलसी विद टच स्क्रीन है, कंट्रोल पैनल टच स्क्रीन है। जैसे आप मोबाइल में टच स्क्रीन के थ्रू आप किसी भी कमांड को दे सकते हैं, किसी भी टाइप के कमांड को दे सकते हैं, उसी तरीके से इनका कंट्रोल पैनल भी टच स्क्रीन है। एकदम सिंपल है, कोई भी आदमी ऑपरेट कर सकता है, नॉर्मल पढ़ा लिखा।
अगर आप भी fly ash bricks making business का काम करना चाहते हैं या पेवर ब्लॉक का काम स्टार्ट करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर से आप संपर्क करें और अभी के अभी कोटेशन को प्राप्त करें।
नेक्स्ट हो गया इसमें हमारा वाइब्रेटर मोटर, ये साढ़े सात एच पी का है, दो मोटर लगा हुआ रहेगा जो लगभग पंद्रह एच पी का ये वाइब्रेटर मोटर लगेगा। हाइड्रोलिक मोटर है वो पंद्रह एच पी का अकेला ही होगा। हाइड्रोलिक ऑयल टैंक कैपेसिटी जो है साढ़े चार सौ लीटर का है एंड ऑयल कूलिंग भी इसमें लगा हुआ है जिसको वाटर कूलिंग आप बोल सकते हैं। ये जो अभी आप देख रहे हैं ये ओवरऑल फैम 1800 ये मॉडल है जिसका अभी हमने आपको वीडियो में डिटेल में बताया।
एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा आप सबसे, अगर आप यहां तक पहुंच गए हैं तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye bye.